कथा रमायड की हर पीता के भागे में बेटी नहीं होती राजा दसरत जब अपने चारो बेटों की परात लेकर राजा जनक के द्वार पर पहुँचे तो राजा जनक ने शमान्य पुर्वक बरात का श्वागत किया तभी दसरत जी ने आगे बढ़कर जनक जी के शरण छू लिये चौक कर जनक जी ने दसरत जी को थाम लिया और कहा महराज आप बड़े हैं वर पक्छ वाले हैं ये उल्टी गंगा कैसे बहा रहे हैं इस पर दसरत जी ने बड़ी शुंदर बाद कही महराज आप दाता हैं कन्या दान कर रहे हैं मैं तो याचक हूँ आपके द्वार कन्या लेने आया हूँ अब आप ही बताईए दाता और याचक में कौन बड़ा है यह शुनकर चलक जी के नेत्रोशे आशुधारा बैह निकली भागे शाली है ओ जिनके घर होती है बेटिया हर बेटी के भागे में पिता है लेकिन हर पिता के भागे में बेटी नहीं होती